Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 32। From a tap of inner radius 0.75 centimetre water flows at the rate of 7 metre per second. Find the volume in litres of water delivered by the pipe in 1 hour. तो हमें बताना है कि 1 आवर में एक टैप जो है कितना वाटर डिलीवर करेगा। यदि ये बोला हुआ है कि रेडियस दे दिया है, रेडियस आपका दे दिया है उस टैप का 0.75 सेंटीमीटर, और बोल रहा है कि उसमें से वाटर जो फ्लो हो रहा है उसका रेट है 7 मीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में 7 मीटर लेंथ का वाटर जो है फ्लो आउट हो जा रहा है, ठीक है, उस टैप से। तो क्या करेंगे, यहाँ पर पूछ रहा है बस कि एक घंटे में कितना निकलेगा, 1 आवर में कितना डिलीवर हो जाएगा वाटर, लीटर में निकालना है। तो पहले क्या करेंगे, हम निकालेंगे कि एक सेकेंड में कितना डिलीवर हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद हम 1 आवर में निकाल सकते हैं यूनिटरी मेथड का यूज करके, यही प्रोसेस है। तो 1 सेकेंड में निकालने का मतलब क्या, यदि 1 सेकेंड में निकालेंगे तो क्या मतलब हमें पता रहेगा। देखिए इनर रेडियस हमें पता रहेगा टैप का 0.75 सेंटीमीटर, मतलब कि आर पता है, और रेट दिया हुआ है 7 मीटर पर सेकेंड। इसका मतलब ये हुआ कि 7 मीटर लेंथ का वाटर जो है फ्लो आउट हो जाएगा एक सेकेंड में, मतलब कि हाइट ऑफ द सिलेंडर ये पता हो जाएगा इससे 7 मीटर से, क्योंकि एक सेकेंड में वाटर फ्लो आउट हो जा रहा है ना। मान लीजिए आपके पास यहाँ पर एक टैप बना देता हूँ मैं, मान लीजिए एक टैप है और यहाँ पर कुछ ऐसे बना हुआ है, ये टैप से वाटर जो है बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो यदि 7 मीटर तक इसको एक सेकंड तक छोड़ दिया जाए तो ये क्या होगा कि कहने का मतलब है कि 7 मीटर लंबा लंबा जो है 7 मीटर लेंथ का ये वाटर जो है फ्लो आउट हो जाएगा। मतलब ये समझ, मतलब ये सिलेंड्रिकल शेप का जो है 7 मीटर लेंथ का सिलेंड्रिकल शेप का ये वाटर फ्लो आउट होगा इससे, कहने का मतलब यही है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो 7 मीटर का लेंथ का निकलेगा एक सेकेंड में, तो इसमें पता कर लेंगे ना हम लोग कि इसमें कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर है, तो ये पता कर लेंगे। जबकि 1 सेकेंड में जितना वाटर बाहर निकल जा रहा है, फ्लो आउट हो जा रहा है, उसमें कितना मतलब इसका वॉल्यूम है, तो हम निकाल सकते हैं कि 1 आवर तक यदि ऐसे ही वाटर फ्लो करता रहा तो कितना होगा, कितना लीटर ऑफ वाटर जो है डिलीवर कर देगा ये टैप। तो वही करते हैं हम यहाँ पर। तो पहले निकाल लेते हैं कि water, amount of water, amount of water delivered by by the tap in 1 second, in 1 second, ठीक है, एक सेकेंड में निकाल सकते हैं क्योंकि हमें हाइट पता चल जाएगी सिलेंडर की और रेडियस तो पता ही है zero point seven five centimetre. तो हम सेंटीमीटर में सब कुछ यूज करेंगे यहाँ पर, तो हमारा हो जाएगा यहाँ पर वॉल्यूम एक्चुअली निकालना है इसका, तो पाई आर स्क्वायर एच यही फॉर्मूला लगाएंगे। और यहाँ पर रेडियस पता है और ये पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन तो पता ही है, और आर की वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो यहाँ लिख देते हैं जीरो पॉइंट सेवन फाइव का whole square into H. Height जो है कितना है सेवन मीटर, सेवन मीटर को हम यदि सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर आ जाएगा, और यहाँ पे यूज करेंगे हम लोग सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर। तो खैर यूनिट का यूज करना जरूरी नहीं है फिलहाल में, हम केवल ऐसे करते हैं। देखिए सेवन वन सेवन और ये सेवन से कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड, मतलब कि ये आ जाएगा twenty two multiplied by zero point seven five multiplied by zero point seven five multiplied by hundred. ठीक है, अब यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट सेवन फाइव में तो मिल जाएगा ओनली सेवेंटी फाइव, मतलब मिल जाएगा twenty two multiplied by zero point seven five into ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव। अब कुछ मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, इतना ही रहने देते हैं। अभी हमारा आंसर आया नहीं है, इतना जो है सेंटीमीटर क्यूब ऑफ वाटर जो है एक सेकेंड में बाहर निकल रहा है, ये पता चल गया हमें। तो अब निकाल सकते हैं कि वन आवर में कितना बाहर निकलेगा। तो वन आवर में कितना निकलेगा, तो हम पहले वन आवर को सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर वन आवर में कितने सेकंड्स होते हैं। तो वन आवर को यदि सेकंड में बदलना है तो वन आवर बराबर होता है हमें सिक्सटी मिनट, ठीक है, ये हम जानते हैं। और एक मिनट बराबर होता है सिक्सटी सेकेंड्स, तो मतलब कि सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर देंगे तो हमारा आ जाएगा सेकेंड्स में। तो six is thirty six means thirty six hundred, thirty six hundred seconds होते हैं कितने में, वन आवर में। तो इतना सेकेंड्स में कितना वाटर बाहर निकलेगा ये निकालना आपको है। तो एक सेकेंड में जब पता चल गया कि इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर बाहर निकल रहा है तो थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स में भी पता चल जाएगा बाई यूनिटरी मेथड, मतलब कि थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर तो हमारा आंसर आ जाएगा। लेकिन हमें खैर निकालना है क्यूब, उसमें लीटर में निकालना है हमें वॉल्यूम, ठीक है। तो बाद में हम लीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, पहले सेंटीमीटर में इसको ला लेते हैं। तो यहाँ लिख लेंगे सो यूजिंग यूनिटरी मेथड क्या कर लेंगे, amount of water, amount of water delivered by the tap in 3600 seconds. 3600 second मतलब क्या हो गया, वन आवर, इतना में निकालना है वन आवर में, इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पर वन सेकेंड में जितना डिलीवर होगा, मतलब कि जीरो पॉइंट इतना जितना हमने ऊपर निकाला है यहाँ पर, ये पूरा निकला है कितने में, एक सेकंड में। मल्टीप्लाई कर देंगे कितना से, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकंड से, थर्टी सिक्स हंड्रेड से, तो हमारा आ जाएगा यहाँ पर। तो क्या होगा यहाँ पर देखिए दो जीरोज यहाँ पर हैं, इन दो जीरोज वाले से जीरो पॉइंट सेवन फाइव में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये खत्म हो जाएगा, मतलब कि मिल जाएगा हमें ट्वेंटी टू इंटू ये हो जाएगा seventy five into seventy five into thirty six. अब यहाँ पर हमें मल्टीप्लाई करने पे मिल जाएगा किसमें, सेंटीमीटर क्यूब में। तो इतना सेंटीमीटर क्यूब ऑफ वाटर जो है फ्लो आउट हो जा रहा है, लेकिन हमें निकालना है लीटर में, ठीक है। तो अभी ऐसे ही रखिए, मल्टीप्लाई मत करिए। अभी लीटर में निकालना है, इसका मतलब कि मैं सेंटीमीटर को चेंज करना पड़ेगा और डेसीमीटर क्यूब में, क्योंकि हम जानते हैं, हम जानते हैं यहाँ पर, मतलब मैं एक लिख देता हूँ एक बॉक्स में, ठीक है, इसको मतलब ये क्वेश्चन थोड़ा सा बाहर है, ये लिख देता हूँ यहाँ पर वन डेसीमीटर क्यूब बराबर होता है वन लीटर, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और वन डेसीमीटर बराबर सेंटीमीटर में कितना होता है, वन डेसीमीटर बराबर नहीं, वन सेंटीमीटर को डेसीमीटर में क्या होता है ये लिख लेते हैं पहले। तो वन सेंटीमीटर बराबर जो होता है वो होता है वन अपान टेन डेसीमीटर, ठीक है, मतलब टेन टाइम्स छोटा होता है। सेंटीमीटर जो यूनिट होती है वो टेन टाइम्स छोटी होती है डेसीमीटर यूनिट से, इसलिए वन अपान टेन कर देंगे डेसीमीटर का तो आ जाएगा। तो यहाँ पर सेंटीमीटर की जगह पर क्या करना पड़ेगा हमें, बस इसको डेसीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो हमारा लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि वन डेसीमीटर क्यूब बराबर होता है लीटर। तो यहाँ पर हम वही काम करेंगे, twenty two into seventy five into seventy five into thirty six into, यहाँ पर देखिए डेसीमीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये मिलेगा वन अपान टेन डेसीमीटर का होल क्यूब, मतलब मिल जाएगा twenty two into seventy five into seventy five into thirty six into, यहाँ मिल जाएगा one upon one thousand decimetre cube, और डेसीमीटर क्यूब बराबर लिख सकते हैं वन लीटर। मतलब अब ये जो हम सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। तो हम यहाँ पर पहले कैंसिल आउट कर लेते हैं कुछ। देखिए ट्वेंटी फाइव से आप कैंसिल आउट करेंगे ये तो ट्वेंटी फाइव थ्री जा होता है सेवेंटी फाइव, ठीक है, और ट्वेंटी फाइव से करेंगे तो ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, ठीक है। अब इतना हो गया, फाइव से इसको कैंसिल आउट करते हैं तो फाइव एट जा फोर्टी होता है, और फाइव यहाँ से कटेंगे फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो गया, तो मतलब कि फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव होता है, तो यहाँ का कैंसिल आउट हो गया। अब यहाँ से देखिए एट वन जा एट, एक कटा दीजिए थर्टी सिक्स, अच्छा फोर से कट जाएगा, फोर टू जा एट, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, ओके। अब टू बचा है यहाँ पर, टू वन जा टू और यहाँ का इलेवन से कट जाएगा। अभी थोड़ा सिंपल हो गया, अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर इलेवन थ्री जा कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री हो जाएगा यहाँ पे, तो थर्टी थ्री हो गया इंटू फिफ्टीन नाइन जा, फिफ्टीन नाइन जा हो जाएगा one hundred thirty five, one hundred thirty five इतना डेसीमीटर क्यूब होगा। अभी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको, तो यहाँ पर कर लेते हैं वन हंड्रेड थर्टी फाइव में थर्टी थ्री से, तो फाइव थ्री जा हो जाएगा, फिफ्टीन का five, one carry over, three three जा नाइन और फाइव थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन एंड नाइन हो जाएगा twenty four, twenty four one twenty five का फाइव का टू कैरी ओवर, और फिर ऐसे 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 करेंगे तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन और फाइव जीरो जीरो, तो थ्री, थ्री और नाइन और नाइन और थ्री ट्वेल्व हो जाएगा, twelve and two, twelve and two fourteen, fourteen का फोर, वन कैरी ओवर, फिर ऐसे ऐसे करेंगे तो थ्री वन जा थ्री और ये जीरो हो गया, थ्री और वन फोर, उसके बाद वन से नहीं जा पाएगा यहाँ पर, तो कुल मिलाकर के इतना आ जाएगा। मतलब कि इसका हो गया कि four thousand four hundred fifty five decimetre cube of water will flow out, ठीक है, from the tap in one hour या are thirty six hundred seconds. Means इसी को हम लिख सकते हैं लीटर्स में, और ये लिख सकते हैं four four five five litres. This is your answer. Thank you so much for watching. Bye.